दोस्तों, कोरोना से पहली मौत कहाँ पे हुई थी? भारत में ऐसा कौन सा राज्य है जहां पर कोरोना का पहला पेशेंट पाया गया था? भारत में ऐसा कौन सा राज्य है जहां पर कोरोना का एक भी मरीज नहीं पाया गया है? WHO ने कोरोना का आधिकारिक नाम क्या दिया है? तो इन सबको जानने के लिए हमारे इस वीडियो को पूरी तरीके से देखिएगा, वीडियो को स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा। अगर आप वीडियो स्किप करते हैं तो आपको कुछ भी और किसी तरीके से कुछ भी समझ में नहीं आएगा, तो वीडियो स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा। चाहे आप एसएससी, रेलवे, बैंक या कोई भी परीक्षाओं को तैयारी कर रहे हैं, उसके लिए वीडियो बनाई गई है। जो Corona virus है, तड़का वीडियो है, इसको आप अवश्य और पूरा देखिएगा, वीडियो को स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, जय हिंद, जय भारत। एक बार फिर से aim with Rohit Chauhan channel में स्वागत है। दोस्तों, आज Corona virus के ऊपर वीडियो बनाई गई है जो कि एक ताका वीडियो है, इसको आप अवश्य और पूरा देखिएगा। इसमें Corona virus की संपूर्ण जानकारी, जितने क्वेश्चन बनते हैं इन सबको यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है। अगर आप SSC, railway, bank, UPTET, super TET या कोई भी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं, ये जो वीडियो है काफ़ी बड़ी रामबाण है, तो इसको आप बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। अगर आप वीडियो स्किप करते हैं तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। तो आगामी परीक्षाओं को देखते हुए बनाई गई है। और फ्रेंड्स, एक बात और, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ठीक है, वीडियो को वायरल कर दीजिएगा, शेयर ठोकते रहिए, ठोकते रहिए, जितना आप शेयर कर पाएं उतना आप शेयर आप अवश्य करें। ठीक है, और हमारे डिस्क्रिप्शन पे UPTET, CTET, math की ट्रिक्स ऑलरेडी अपलोडेड हैं, इनको आप जाइए और देखिएगा, कमेंट कीजिएगा कि वीडियो कैसी बनी है और लाइक ज़रूर ठोकिएगा। जितने आप लाइक ठोकते हैं उतना ही ज़्यादा हमें वो उसका मोटिवेशन मिलता है, कुछ और और कुछ और बढ़िया करने का एक हमें रुतबा मिलता है। तो इस चीज़ को आप अवश्य कीजिएगा। और भी हमारी स्पेशल वीडियोस हैं, जैसे पादने पर बदबू क्यों आती है, है ना, बिना खून के चींटी कैसे जिंदा रह सकती है, सीबीआई और सीआईडी में अंतर जानिए, है ना, हमें डकार क्यों आती है। तो ऐसे ही मनमोहक और प्यारी वीडियोस को देखने के लिए हमारे इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जितना जितना हो सके आप वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा ताकि ज़रूरतमंद लोगों तक ये वीडियो पहुंचे। ठीक है फ्रेंड्स, हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से aim with Rohit Chauhan channel में। दोस्तों आज वीडियो काफ़ी स्पेशल और बढ़िया होने वाली है। आज हम लोग Corona virus के बारे में जानेंगे। Corona virus क्या होता है और इसके लक्षण क्या होते हैं और इनके भारत सरकार द्वारा कौन से ऐप लगाए गए हैं और भी काफ़ी जो चीज़ें हैं इससे संबंधित जो होगी फुल इन्फॉर्मेशन मिलेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए वीडियो बनाई गई है। वीडियो को स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। और एक चीज़ और भाई, हमारे वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कीजिएगा। ठीक है, चलिए देखिए थोड़ा सा यहाँ पे डिस्क्राइब दे रखा है, आइए जरा समझते हैं। देखिए कहते हैं कि जो Corona virus की जो पुष्टि सबसे पहले दिसंबर 2019 में मध्य चीन के हुबई प्रांत की राजधानी वुहान से हुई थी, है ना। पिछले वर्ष 2019 में दिसंबर में चीन के जो हुबई प्रांत था उसकी राजधानी थी वुहान, वहाँ से ये इसकी शुरुआत हुई। कहते हैं WHO ने Corona virus से होने वाली बीमारी को आधार नाम Covid-19 नाम दिया और Corona virus डिजीज जो है, ठीक है, तो WHO ने Corona virus को एक आधिकारिक नाम दिया Covid-19। और 11 मार्च 2020 को WHO ने इसे वैश्विक महामारी घोषित किया गया। Corona virus से मानव शरीर का प्रभावित होने वाला अंग फेफड़े होते हैं। ये क्या होता है, सीधे जो हमारे शरीर के जो फेफड़े होते हैं उसको इन्फेक्ट करते हैं, उसको प्रभावित करते हैं। लोगों को सांस लेने में तकलीफ होती है, है ना। तो ये चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं। भारत में Corona virus का पहला मामला जो है केरल में दर्ज किया गया था। और कहते हैं कि लक्षद्वीप एकमात्र ऐसा क्षेत्र जहां इसका कोई भी मामला नहीं आया।
फिर बात कर लेते हैं कि कोरोना प्रभावित देशों को विश्व बैंक ने कुल मिला के 12 अरब डॉलर की राशि दी। देश में Corona virus से संक्रमण से पहली मौत कर्नाटक में हुई थी। देखो, इससे पता क्वेश्चन क्या बन सकता है कि Corona virus का वो आधिकारिक नाम क्या है, आप कह सकते हैं कोविड-19, है ना। अपने भारत में सबसे पहला जो मामला कहाँ पर दर्ज किया गया, केरल में किया गया। ऐसा कौन सा क्षेत्र है जहाँ पर इसका कोई भी मामला नहीं आया, आपका आंसर होगा लक्षद्वीप, है ना। विश्व बैंक ने कुल मिला के कितने डॉलर्स की राशि दी, तो ये ऐसे क्वेश्चन बन जाते हैं। कह सकते हैं कि Corona virus से पहली जो मौत जो कहाँ हुई, कर्नाटक में हुई है। तो ऐसे ही क्वेश्चंस बनते हैं ये, और पेपरों में पूछा भी जाता है और पूछेंगे भी, अभी पूछ सकते हैं, आने वाले दिनों में पूछ सकते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें। भारत ने कोविड-19 के खिलाफ लड़ने के लिए महामारी रोग 1897 लागू किया। भाई ये एक महामारी रोग है जो कि काफ़ी दिक्कतें होती हैं। और एक बात और कह सकते हैं, जैसे कि पीएम नरेंद्र मोदी जी ने जनता कर्फ्यू लगाने की अपील कब की गई थी, तो आपका आंसर होगा 22 मार्च। क्लियर फ्रेंड्स? तो ऐसी ही चीज़ें आती हैं जो आपको नहीं आती हैं, तो उसको जानने के लिए बने रहिएगा aim with Rohit Chauhan channel में, ठीक है। Corona virus के कारण संपूर्ण भारत में 23 मार्च 2020 को पहली बार लॉकडाउन लगाया गया, ठीक है। कोरोना को महामारी घोषित करने वाला पहला जो राज्य तो था वो हरियाणा था, ठीक है। तो Corona virus को सबसे पहले महामारी घोषित करने वाला कौन सा राज्य था? आपका आंसर होगा हरियाणा। और पूछ सकते हैं कि Corona virus जो संपूर्ण भारत में जो लॉकडाउन लगाया गया था कब लगाया गया था? तो आपका आंसर होगा 23 मार्च 2020, ठीक है। सबसे पहले पंजाब राज्य ने Corona virus के कारण पूर्ण कर्फ्यू लगा दिया गया था, ठीक। और देखिए जरा, सार्क देशों के लिए बनाए गए कोविड-19 इमरजेंसी फंड में भारत ने 10 मिलियन डॉलर का योगदान दिया गया है ना।
कोरोना महामारी से निपटने के लिए प्रधानमंत्री मोदी द्वारा बुलाए गए PM care fund की घोषणा की गई। और भारत का पहला कोविड-19 समर्पित अस्पताल मुंबई रिलायंस ने खोला था। ये देख लीजिए ध्यान से, ठीक है। कोविड-19 से संक्रमित होने वाले पहले प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन थे, जो इंग्लैंड के थे। Corona virus से बढ़ते प्रकोप के कारण टोक्यो ओलंपिक 2020 से बाहर होने वाला पहला देश कनाडा बना। कोविड-19 रोगी के इलाज करने के लिए भारत का पहला प्लाज्मा बैंक दिल्ली में खोला गया। आया इंपॉर्टेंट चीज। अब इससे क्या है, वो लोग पूछ सकते हैं कि भारत में पहला जो प्लाज्मा बैंक वो कहाँ खोला गया, आपका आंसर होगा दिल्ली। ठीक है फ्रेंड्स, तो ऐसी ही चीज़ें आती हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। कर्नाटक ने 18 जून 2020 को मास्क दिवस मनाया गया था, है ना इंपॉर्टेंट। ऐसी चीज़ें पूछी जाती हैं पेपरों में कि बताओ मास्क दिवस कब मनाया गया था, तो आपका होगा 18 जून। ठीक है। पहला प्लाज्मा बैंक कहाँ खोला गया था, आपका आंसर होगा दिल्ली में। ठीक। कोविड-19 के खिलाफ लड़ने के लिए संयुक्त राष्ट्र ने मणिपुर की कुड़ुल पहल को विश्व के शीर्ष 10 पहल में शामिल किया गया। कुड़ुक क्या है, एक पहल होती है, उसमें क्या है, लोगों को वो जगाया जाता है, उसके प्रति जागरूक किया जाता है कि Corona virus क्या है, क्या उसके लक्षण होते हैं, कैसे उनका बचाव करना चाहिए, तो ये सब चीज़ें उसमें बताई जाती हैं। कोविड-19 से मुक्त होने वाला पहला यूरोपीय देश स्लोवेनिया था। ठीक है, एक देखो आपका दूसरा क्वेश्चन बनकर तैयार हो गया ये, है ना। कोविड-19 से मुक्त होने वाला पहला यूरोपीय देश स्लोवेनिया था। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। Corona virus से निपटने के लिए G20 ने global economic 5 million trillion US dollar देने की घोषणा की। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। भारत की पहली कोरोना वैक्सीन कोवैक्सीन को भारतीय चिकित्सा अनुसंधान ICMR तथा भारत बायोटेक ने मिलकर तैयार किया है। ये देखिए, भारत की पहली कोरोना वैक्सीन कोवैक्सीन है ना, जो भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद ICMR तथा भारत बायोटेक ने मिलकर तैयार किया गया। कोरोना की वैक्सीन का पहला मानव ट्रायल अमेरिका में शुरू किया गया था, ये है ना। क्वेश्चन बन सकता है कि जो पहला जो मानव ट्रायल जो था वो अमेरिका में किया गया था। और कोरोना का टीका विकसित करने वाला पहला देश कौन सा है? रूस। ठीक है फ्रेंड्स, ये देखिए है ना इंपॉर्टेंट। तो Corona virus की जो वैक्सीन का नाम क्या बताई? कोवैक्सीन, जो अपनी भारत में बनकर तैयार हो रही है। अब कुछ कोरोना कवच ऐप है और सरकार के बारे में बताया गया है, आइए जरा समझते हैं। ब्रेक the chain अभियान ये केरल सरकार का है, ठीक। ऑपरेशन शील्ड ये दिल्ली सरकार का है। नाड़ी ऐप ये पुडुचेरी का है, ठीक। फिर प्रयागम ये जो है ये झारखंड सरकार का है, ठीक है। कोविड केयर ऐप ये अरुणाचल प्रदेश सरकार का है। आरोग्य सेतु ऐप ये तो भारत सरकार का ही है, है ना। तो ये ऐसी ही चीज़ें आती हैं जो आपको नहीं आती, तो उसको जानने के लिए हमारे चैनल को पूरा देखिएगा, वीडियो भाई इसकी बिल्कुल मत कीजिएगा। अगर आप वीडियो स्किप करते हैं तो आपको किसी भी तरीके से कुछ भी समझ में नहीं आएगा। इसको जानने के लिए हमारी पूरी की पूरी वीडियो देखिएगा, बस इतनी बात मैं कहना चाहता हूँ। और आगे बढ़ते हैं। समाधान ऐप जो है ये मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा चलाया गया था। फिर एक था 5T योजना, ये दिल्ली सरकार का है, ठीक। उसके बाद है आपका, उसके बाद है दोस्तों 5T योजना, ये दिल्ली सरकार का है। उसके बाद है करुणा पहल, ये जो है सिविल सर्विसेज एसोसिएशन द्वारा किया गया था।
वीसेफ ये टनल ये जो है तेलंगाना सरकार द्वारा लगाया गया है। देखिए फ्रेंड्स, ये जो ऐप जो है ये पेपरों में कई बार पूछा भी गया है और पूछेंगे भी, तो इस चीज़ को ध्यान में रख के वीडियो बनाई गई है। ठीक है, Corona virus जो कि अभी भारत में बहुत बुरी तरीके से फैल रहा है, हमें क्या है इसके बारे में पूरी और संपूर्ण जानकारी होनी चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए IGOT ये पोर्टल जो है ये भारत सरकार द्वारा चलाया गया था, है ना। भारतीय सेना भी अपना पहल चलाती है, उसमें कहते हैं ऑपरेशन नमस्ते, है ना। आप किसी से मिलिए, सब आप नमस्ते करिए इंस्टेड ऑफ यूजिंग हैंडशेक, है ना। हैंडशेक ना करें, नमस्ते करिएगा। तो ऑपरेशन नमस्ते जो है वो किसने चलाया था फ्रेंड्स? आपका आंसर होगा भारतीय सेना। VVIP हैं, तो इस चीज़ को आप पूरा देखिएगा। ठीक है, और भी अभी काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें आने वाली हैं, तो जानिएगा। मो जीवन ये ओडिशा सरकार द्वारा लगाया गया था ये। ठीक है, संजीवन ऐप ये जो है बिहार सरकार द्वारा लगाया गया था। फिर कर्नाटक सरकार का लगाया गया था नमस्ते ओवर हैंडशेक। ठीक, फिर इसके बाद है प्रवासी रोजगार ऐप, वाह, है ना, मुख से निकलेगा वाह, क्योंकि ये सोनू सूद जी है ना, जिन्होंने काफ़ी बड़े काम किया है, है ना। जो प्रवासी जो लोग थे फंसे हुए थे, तो इन्होंने ही क्या है अपने घरों तक अपने खर्चे पर वहाँ तक सकुशल पहुँचाया, है ना। तो वन ऑफ the best हैं, गुड पर्सन। तो प्रवासी जो रोजगार ऐप जो है ये सोनू सूद जी के द्वारा दिया गया था। फिर अपना उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा लगाया गया था आयुष कवच ऐप। ठीक है, फिर एक है कोविड फार्मा ऐप, ये आंध्र प्रदेश सरकार द्वारा लगाया गया था। तो इन ऐप से क्या होता है, हमें पूरी संपूर्ण जानकारी मिलती रहती है। लोग क्या है कोविड के प्रति जागरूक होते हैं, है ना। तो कहीं भी बाहर आप जाइए, मास्क का प्रॉपर यूज़ करिए, है ना, सैनिटाइज़र का यूज़ करिए और डिस्टेंस बना के रखिएगा। ठीक, अब कोविड के समय चलाए गए कुछ महत्वपूर्ण ऑपरेशन हैं और इनके कुछ ये मिशन है। ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, तो इसको आप भाई प्लीज़ पूरा देखिएगा, वीडियो इसके बिल्कुल भी मत कीजिएगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। देखिए अब बात कर लेते हैं, मैंने अभी आपको बताया था भारतीय सेना द्वारा एक मिशन लगाया गया था, एक ऑपरेशन लगाया जिसे कहते हैं ऑपरेशन नमस्ते, है ना। भारतीय सेना द्वारा खुद को Corona virus संक्रमण मुक्त रखने के लिए वंदे भारत मिशन, है ना, इसमें विदेश में फंसे कुल मिला के 14,800 भारतीय नागरिक घर लाने के लिए लगाया गया था, ठीक है, वंदे भारत। फिर एक है आपका मिशन सागर, ठीक है। अब मिशन सागर क्या है ये, इसको जरा समझ लेते हैं फ्रेंड्स। Covid-19 से निपटने के लिए मालदीव, सेशल्स व मेडागास्कर, कोमोरोस को आवश्यक खाद्य सामग्री या आयुर्वेदिक दवाइयों की आपूर्ति कराना, ये मिशन सागर ऑपरेशन था ये, है ना। और देखो ऑपरेशन समुद्र सेतु पूछ सकते हैं, कैसे क्वेश्चन बनते हैं आज देखिए ऐसे बन सकता है ये, है ना। कि भाई कोविड में जो फंसे हुए हैं, जो मालदीव में भारत में लाने के लिए भारतीय नौसेना ने कौन सा ऑपरेशन लगाया था? तो आपका आंसर होगा ऑपरेशन समुद्र सेतु, ठीक है। ऑपरेशन संजीवनी, Covid-19 से निपटने के लिए भारत इस ऑपरेशन के तहत मालदीव में 62 टन आवश्यक दवाएं उपलब्ध कराई थी, ठीक है फ्रेंड्स। और देखिए, ठीक है फ्रेंड्स, तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो उसको आप लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तब तक जय हिंद, जय भारत।
और फ्रेंड्स, ऐसी ही वीडियो को देखने के लिए हमारे इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा, जितना हो सके शेयर कीजिएगा ताकि ज़रूरतमंद लोगों तक ये वीडियो पहुंचे। ठीक है फ्रेंड्स, और तब तक मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।